नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश Shivani Astro channel पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसे कि मैं कुछ वीडियोस से आपको बता रहा हूं लघु पाराशरी के बारे में, हमारे आठ श्लोक कंप्लीट हो चुके हैं। लघु पाराशरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लघु पाराशरी मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि इस किताब को आप जरूर पढ़िए और एक बार नहीं बार बार पढ़िए, क्योंकि जितनी बार पढ़ेंगे उतनी बार ही इसका अलग अर्थ निकलेगा और आपको astrology में ऐसी ऐसी चीजें मालूम होंगी जिसके बारे में हम सोच रहे थे कि ये क्या पॉसिबल हो सकता है। ऐसी चीज ऐसी चीजें आपको मालूम चलेंगी जो हम सोचते थे कि ये पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए लघु पाराशरी जरूर पढ़ें। आज मैं उसका नवा श्लोक आपको बताऊंगा कि नवा श्लोक में लघु पाराशरी में क्या लिखा है। कुल चालीस से ऊपर कुछ श्लोक है, अगर वो हम सारे देख लेते हैं तो वो बहुत अच्छा है। उसमें हम लोगों को ज्योतिष का पूरा ज्ञान हो जाएगा। बृहत पाराशर होरा शास्त्र का पूरा सार है वो। तो नवा श्लोक हम लोग करते हैं। नवे श्लोक में कहा गया है आठवें भाव के बारे में। आठवें भाव के बारे में बताया गया है कि आठवां भाव अशुभ है या आठवें भाव के स्वामी के रिजल्ट कैसे मिलते हैं, उसके बारे में बताया गया है। आठवां भाव एक बहुत ही इंपॉर्टेंट भाव है कुंडली के अंदर, जिसे आयु का भाव भी बोलते हैं आठवें भाव को, ये हम लोग सब जानते हैं। और आठवां भाव को कई जगह पे रंध्र भाव के नाम से भी जाना जाता है, उसके स्वामी को रंध्रेश भी बोलते हैं। श्लोक के अंदर भी पाराशर लघु पाराशरी में यही दिया हुआ है। ये कहते हैं भाग्य व्ययाधिपत्येन रंध्रेशो न शुभप्रद से एवं शुभ संधाता लग्नाधीशोऽपि चेत स्वयं। ये क्या कहते हैं श्लोक में? ये कहना ये चाहते हैं कि भाग्य का व्यय का अधिपति होने के कारण, देखिए भाग्य भाव कौन सा होता है कुंडली में? हमारा भाग्य भाव होता है नवा भाव, तो नवे भाव का व्यय है ये आठवां भाव, क्योंकि हर भाव से उसका बारहवां भाव उसका व्यय होता है। तो नवे भाव से बारहवां भाव बना आठवां भाव, उसका व्यय हुआ, तो भाग्य की हानि हुई, और भाग्य की हानि होना बहुत ही गलत है, इसलिए इसे मृत्यु तुल्य हो जाता है। इसलिए इसको भाव को बहुत बुरा भाव कहा गया है, इसको रंध्र भाव कहा गया। तो आगे हम लोग चलते हैं। अब जैसे आप ये देख रहे हैं कि कुंडली है हमारी, इस कुंडली के अंदर आप देख पा रहे हैं कि ये नवा भाव है जो कि हमारा भाग्य का भाव, ये हमारा आठवां भाव है जो हमारा आयु का भाव है। अब नवे भाव की हानि, क्योंकि नवे भाव से ये भाव बारहवां है तो इसकी हानि हो गई, तो ये भाग्य की हानि हुआ, इसलिए ये काफी अशुभ भाव माना जाता है। और आठवें भाव में बैठे ग्रह, बारहवें भाव में बैठे ग्रह के लिए स्पेशली ये कहा जाता है कि वो आपका फल जो है वो अच्छा नहीं देते। अब वो फल अच्छा कभी-कभी बुरा फल भी नहीं देते, वो कैसे पॉसिबल है? तो वही हम चीज बताने की कोशिश आपको करेंगे। इस श्लोक के अंदर वही चीज कही गई है दूसरी लाइन के अंदर। दूसरी लाइन में देखें तो कहा गया है से एवं शुभ संधाता लग्नादिशो अपि चेत स्वयं।
इसमें कहा है कि अगर लगन लॉर्ड भी हो आठवें भाव का स्वामी तो अशुभ रिजल्ट नहीं करता, क्योंकि साहचर्य के नियम से उसकी एक राशि लगन में पड़ गई। लगन जो है वो त्रिकोण का भाव भी है, केंद्र का भाव भी है, तो वो बुरे रिजल्ट नहीं करता। तो वहां एक्सेप्शन है आठवें भाव के लिए। अब वो कौन से लगन में ऐसा हो सकता है? मेष लगन में ऐसा हो सकता है। ये देखिए एरीज, मैंने ये पीछे टेबल दी है, इस टेबल में बताया गया है कि कौन से लगन के लिए कौन सा आठवां भाव का स्वामी क्या है और उसकी दूसरी राशि किस भाव में है। तो हम इस पूरी टेबल के अंदर दो चीज पाते हैं। नंबर एक, एरीज लगन यानी मेष लगन। मेष लगन ऐसा है और लिब्रा लगन यानी तुला लगन, ये दो लगन ऐसे हैं जिसके अंदर मंगल और शुक्र, एरीज लगन में मंगल और तुला लगन में शुक्र आठवें भाव का स्वामी भी बनता है और पहले भाव का स्वामी भी बनता है, लगन का स्वामी बनता है। तो इस केस में वो इनऑस्पिशियस यानी अशुभ रिजल्ट नहीं देता, बाकी केस में वो अशुभ रिजल्ट देता है। आप समझ गए कि मेष लगन के लिए और तुला लगन के लिए क्योंकि आठवें भाव का स्वामी लगन का भी स्वामी है तो वहां वो अशुभ फल नहीं करता। अब ये तो एरीज के लिए बात हुई और लिब्रा के लिए बात हुई, मेष के लिए बात हुई, तुला के लिए बात हुई। इसी प्रकार से दो लगन और हैं, वो क्या है? देखिए सूर्य और चंद्रमा की सिर्फ दो राशि है। सूर्य और चंद्रमा की सिर्फ, सूर्य और चंद्रमा जो हमारे दो ग्रह हैं, इनकी सिर्फ एक राशि है। सूर्य के पास सिंह राशि है और चंद्रमा के पास कर्क राशि है। तो इसलिए अगर सूर्य या चंद्र अष्टम भाव के स्वामी बने, आप चूंकि दूसरी राशि तो कोई है नहीं, इसलिए साहचर्य का नियम तो इन पे लगता नहीं है कि दूसरी राशि के हिसाब से हम देख लें कि उसकी दूसरी राशि लगन में है या कहाँ है, तो वो तो है नहीं, इस उनकी तो एक ही राशि है। अब वो एक राशि आठवें भाव में आ गई तो वो अष्टमेश हो गए। तो इसलिए सूर्य और चंद्रमा को स्पेसिफिकली धनु लगन में और मकर लगन, धनु लगन में और मकर लगन में सूर्य और चंद्रमा आठवें भाव के स्वामी बनते हैं। उस केस में इनको आठवें भाव के स्वामी होने का दोष नहीं लगता। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह है, हम जानते हैं कि किसी भी भाव में यदि छठे, आठवें और बारहवें भाव के स्वामी आ जाएं या उन भावेशों के साथ छठे, आठवें, बारहवें भाव के स्वामी बैठ जाएं या उन भावों के स्वामी छठे, आठवें, बारहवें भावों में आ जाएं तो उस भाव की हानि होगी। लेकिन सूर्य और चंद्रमा स्पेसिफिकली धनु लगन में और मकर लगन में आठवें भाव के स्वामी होकर अगर वो चौथे भाव में बैठे हैं तो सुख की हानि नहीं करेंगे। अगर वो भाग्य भाव में बैठे हैं तो भाग्य की हानि नहीं करेंगे। आल्दो अष्टम के रिजल्ट उनको देने हैं, वो अलग चीज है, लेकिन जिस भाव में वो गए वहां के स्वामी हो गए, अष्टम के स्वामी हो गए, वहां की वो हानि नहीं करेंगे, क्योंकि उन दोनों के लिए ये माफ है। तो इस तरीके से हमारे चार लगन हो गए, एक तो मेष, एक तुला, जिसमें मंगल और शुक्र के बारे में बताया गया है कि वो अशुभ नहीं होते, और एक धनु और मकर, जिसमें सूर्य और चंद्रमा के लिए बताया गया है कि वो आठवें भाव के स्वामी होने के बावजूद भी रिजल्ट बुरा नहीं करते। तो ये हम लोगों को ध्यान रखना है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी जगह रिजल्ट गड़बड़ी होता है, क्योंकि जो दूसरी राशि ग्रहों की होती है वो या तो ग्यारहवें भाव में होगी या किसी और भाव में होगी, तो वो इतना अच्छा रिजल्ट उसका नहीं दे पाते आठवें भाव का स्वामी होने के साथ साथ। अब एक एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं कि आठवें भाव के स्वामी के रिजल्ट कैसे मिले। ये जो कुंडली आप सामने देख रहे हैं, ये कुंडली श्री अमिताभ बच्चन जी की है। हम जानते हैं कि वो कितने फेमस एक्टर हैं, कि सुपरस्टार हैं, और इनके जीवन में भी उतार चढ़ाव तो आया है, ये भी हम लोग जानते हैं। तो इसी कुंडली को हम देख के बताना चाह रहे हैं कि इसमें अगर आप देखें आठवें भाव का स्वामी कौन बनता है, बुध, क्योंकि आठवें भाव में छह नंबर राशि, और उसकी दूसरी राशि जो है वो पंचम भाव में है, त्रिकोण में है। तो साहचर्य के नियम के हिसाब से ये मिक्स रिजल्ट करेगा, जैसे पीछे श्लोक में भी हमने पढ़े थे, क्योंकि त्रिकोण में भी इसकी दूसरी राशि होने की वजह से उसकी अशुभता कम हो जाती है। लेकिन अब उसने तीसरे भाव के रिजल्ट तो देने ही है और छठे भाव के रिजल्ट भी देने हैं बुध ने, क्योंकि बुध छठे भाव में बैठा है और तीसरे भाव का स्वामी है, तो वो तो देने ही है। तो वो कैसे रिजल्ट मिलेंगे? तो जब मरकरी की महादशा आई, कहना हम ये चाह रहे थे कि अगर हम खाली मरकरी को देखें, बुध को देखें, क्योंकि बुध आठवें भाव का स्वामी है, छह नंबर राशि आठवें भाव में है, तो उसको देख के लगता है कि बुध इस कुंडली के लिए अशुभ ग्रह है, लेकिन वो साथ में शुभ भी है, क्योंकि उसकी दूसरी राशि पांचवें भाव में है, जो कि त्रिकोण का भाव, इसलिए वह मिक्स रिजल्ट देगा, मिश्रित रिजल्ट देगा, अच्छे भी देगा और बुरे भी देगा, लेकिन उसकी जो अशुभता है वो काफी कम हो जाती है। साहचर्य का नियम यही कहता है। साहचर्य का नियम क्या है ये मैं आपको कभी एक अलग से वीडियो में बता के सिखाऊंगा, उसके हिसाब से आपको समझ जाएगा। तो मरकरी की दशा इनकी रही 1990 से लेकर 2007 के बीच में, और 1988 में उन्होंने पॉलिटिक्स को छोड़ दिया, फिल्म इंडस्ट्री में आ गए, लेकिन कोई अच्छा काम उनको नहीं मिल पाया 1988 से 1992 तक। उसके बाद वो प्रोड्यूसर बने 1996 में, फाउंडेशन रखी एबीसीएल की, चली कंपनी, एक दो पिक्चरें भी बनाई, बट वो फिल्म भी बहुत ज़्यादा कंपनी चल नहीं पाई और बाद में जाके वो कंपनी भी उनको क्लोज करनी पड़ी। Then again he tried in the films and he regained his lost prestige. 2000 में आफ्टर 2000 उन्होंने अपनी प्रेस्टिज को दोबारा से हासिल कर लिया। कौन बनेगा करोड़पति आया या इस तरह के कुछ सीरियल्स आए जिसमें वो अपनी दोबारा से अपनी प्रेस्टिज को दोबारा से अचीव कर पाए। तो कहने का मतलब यह है कि बुध ने अपनी महादशा में यहाँ पे मिक्स रिजल्ट दिए। अब जैसे ये रिजल्ट, ये वाली कुंडली देखिए, ये हमारे भूतपूर्व राष्ट्रपति हैं श्री वी वी गिरी, उनका नाम आपने सुना होगा। उनकी कुंडली है, उसमें शुक्र जो है आठवें भाव का स्वामी बनता है शुक्र, और उसकी दूसरी राशि लगन में। आठवें भाव का स्वामी बनता है शुक्र और दूसरी राशि उसकी लगन में। तो चूंकि लगन का हमने पीछे पढ़ा था कि भाई लगन लॉर्ड भी है तो उसकी अशुभता इतनी नहीं रही, लगन लॉर्ड भी है और उसकी मूल त्रिकोण राशि अगर आप देखें तो मूल त्रिकोण राशि जो शुक्र की होती है वो तुला होती है, वो लगन में है उसकी। और ये भी जानते हैं हम लोग कि ग्रह अपने मैक्सिमम अपनी मूल त्रिकोण राशि का फल करता है, ये भी हम लोग जानते हैं। तो इसमें कहने का मतलब ये हुआ कि जब इनकी आठवें भाव के यानी कि शुक्र की दशा थी तो वो आठवां भाव भी एक्टिव कर रहा था और वो लगन भी एक्टिव कर रहा था, और लगन में उनकी मूल त्रिकोण राशि थी, लगन त्रिकोण का भाव भी होता है, केंद्र का भाव भी होता है, तो उस केस में उनका यश और नाम बहुत फैला। इस दशा में 1920 से लेकर 1940 के बीच में इनकी यह दशा रही। And during this period he was actively involve in labour movement में इन्वॉल्व रहे और जनरल सेक्रेटरी बने ट्रेड यूनियन। उसके बाद रेल यूनियन के चेयरमैन बने, became the chairman of rail union, जो रेलवे में यूनियन थी उसके चेयरमैन बने, और became the president of Indian Trade Union Congress. तो इसके ये ये भी बने। 1934 में वो member of imperial legislative assembly के मेंबर बने। 1936 में इलेक्शन उन्होंने जीता, मिनिस्टर बने लेबर एंड इंडस्ट्री उसके अंदर। तो मतलब कहने का यह है कि दशा पीरियड जो आठवें भाव का चला वहां पे अशुभ के बजाय उनको शुभ रिजल्ट काफी मिले, बिकॉज एट्थ लॉर्ड जो था, यानी जिस एट्थ लॉर्ड की जो राशि थी वो वीनस, वो लगन का लॉर्ड भी था। तो इस श्लोक के अंदर यही कहा गया है कि अगर आठवें भाव का स्वामी लगन का भी स्वामी हो, उस केस में रिजल्ट्स अच्छे हो जाते हैं। यही चीज मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। श्लोक में आपको एक बार और दिखा देता हूं ताकि आपको क्लियर रहे कि जो मैं पाराशर जी ने लघु पाराशरी के अंदर जो भी चीज व्याख्या करने की कोशिश की है वो क्या है। तो हमारा मतलब यही हुआ, सेकंड लाइन जो श्लोक की बोलती थी वो यही बोलती थी कि अगर कोई ग्रह आठवें भाव का स्वामी है, सातवें लगन का भी स्वामी है, तो उसके रिजल्ट अच्छे हो जाते हैं।
यही चीज हमें इस श्लोक से ध्यान रखनी है। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि नाइन्थ श्लोक था तो टेंथ श्लोक के बारे में, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है। लघु पाराशरी के सारे श्लोक बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आपको समझ आया हो, अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसके अलावा हम एडवांस astrology क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो लोग भी इंटरेस्टेड हों वो क्लास को अटेंड कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।